नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको mohini ekadashi ki katha सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली ekadashi को mohini ekadashi कहा जाता है। mohini ekadashi को सभी एकादशियों में खास माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु ने देवी देवताओं को अमृतपान कराने के लिए मोहिनी रूप धारण किया था। इस दिन विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही दाम्पत्य जीवन भी खुशहाल व्यतीत होता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को mohini ekadashi व्रत की कथा सुनाई थी। धर्मराज युधिष्ठिर ने कहा, हे भगवान, वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की ekadashi का क्या नाम है तथा उसकी कथा क्या है, इस व्रत की क्या विधि है, यह सब विस्तार पूर्वक मुझे बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे धर्मराज, मैं आपको एक कथा सुनाता हूँ जिसे महर्षि वशिष्ठ ने भगवान श्री राम से कही थी। एक समय श्री राम बोले कि हे गुरुदेव, कोई ऐसा व्रत बताइए जिसमें समस्त पाप और दुख का नाश हो जाए। मैंने सीता जी के वियोग में बहुत दुख भोगे हैं। तब महर्षि वशिष्ठ बोले, हे राम, आपने बहुत सुंदर प्रश्न किया। आपकी बुद्धि अत्यंत शुद्ध तथा पवित्र है। आपका नाम स्मरण करने से मनुष्य पवित्र और शुद्ध हो जाता है। तो भी लोकहित में यह प्रश्न अच्छा है। वैशाख मास में जो ekadashi आती है उसका नाम mohini ekadashi है। इसका व्रत करने से मनुष्य सब पापों तथा दुखों से छूटकर मोहजाल से मुक्त हो जाता है। अब मैं आपको इसकी कथा सुनाता हूँ, ध्यानपूर्वक इस कथा को सुनिए। सरस्वती नदी के तट पर भद्रावती नाम की एक नगरी में धृतिमान नामक चंद्रवंशी राजा राज करता था। वहां धन धान्य से संपन्न व पुण्यवान धनपाल नामक वैश्य भी रहता था। वह अत्यंत धर्मालु और भगवान विष्णु का भक्त था। उसके नगर में अनेक भोजनालय, प्याऊ, कुएं, सरोवर, धर्मशाला आदि बनवाए थे। सड़कों पर आम, जामुन, नीम आदि के अनेक वृक्ष भी लगवाए थे। उसके पांच पुत्र थे, सुमना, सद्बुद्धि, मेधावी, सुकृति और धृष्टबुद्धि। इनमें से पांचवा पुत्र धृष्टबुद्धि महापापी था।
वह पितर आदि को नहीं मानता था। वह वैश्य दुराचारी मनुष्यों की संगति में रहकर जुआ खेलता और पर स्त्री के साथ भोग विलास करता तथा मद्य मांस का सेवन करता था। इसी प्रकार अनेक कुकर्मों में वह पिता के धन को नष्ट करता रहता था। इन्हीं कारणों से त्रस्त होकर पिता ने उसे घर से निकाल दिया। घर से बाहर निकलने के बाद वह अपने गहने कपड़े बेचकर अपना निर्वाह करने लगा। जब सब कुछ नष्ट हो गया तो वैश्या और दुराचारी साथियों ने उसका साथ छोड़ दिया। अब वह भूख प्यास से अति दुखी रहने लगा। कोई सहारा न देख चोरी करना सीख गया। एक बार वह पकड़ा गया तो वैश्य का पुत्र जानकर चेतावनी देकर छोड़ दिया गया, मगर दूसरी बार फिर पकड़ा गया। राजा आज्ञा से इस बार उसे कारागार में डाल दिया गया। कारागार में उसे अत्यंत दुख दिए गए। बाद में राजा ने उसे नगरी से निकल जाने को कहा। वह नगरी से निकल वन में चला गया। वहां वन पशु पक्षियों को मारकर खाने लगा। कुछ समय पश्चात वह बहेलिया बन गया और धनुष बाण लेकर पशु पक्षियों को मार मारकर खाने लगा। एक दिन भूख प्यास से व्यथित होकर वह खाने की तलाश में घूमता हुआ कौंडिन्य ऋषि के आश्रम में पहुंच गया। उस समय वैशाख मास था और ऋषि गंगा स्नान कर रहे थे। उनके भीगे वस्त्रों के छींटे उस पर पड़ने से उसे कुछ सद्बुद्धि प्राप्त हुई। वह कौंडिन्य मुनि से हाथ जोड़कर कहने लगा, हे मुनि, मैंने जीवन में बहुत पाप किए हैं। आप इन पापों से छूटने का कोई साधारण बिना धन का उपाय बताइए। उसके दीन वचन सुनकर मुनि ने प्रसन्न होकर कहा कि तुम वैशाख शुक्ल की मोहिनी नामक ekadashi का व्रत करो, इससे समस्त पाप नष्ट हो जाएंगे। मुनि के वचन सुनकर वह अत्यंत प्रसन्न हुआ और उनके द्वारा बताई गई विधि के अनुसार व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से उसके सब पाप नष्ट हो गए और अंत में वह गरुड़ पर बैठकर विष्णु लोक को गया। इस व्रत से मोह आदि सब नष्ट हो जाते हैं। संसार में इस व्रत से श्रेष्ठ कोई व्रत नहीं है। इसके महात्म्य को पढ़ने से अथवा सुनने से एक हजार गोदान का फल प्राप्त होता है। जय हो भगवान विष्णु की। मोहिनी एकादशी की पूजा विधि। ekadashi का व्रत करने के लिए ब्रह्म मुहूर्त में उठकर घर की साफ सफाई करके स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद घर के मंदिर की साफ सफाई करने के बाद घी का दीपक प्रज्वलित करें। भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करें। इसके बाद भगवान विष्णु को साफ स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। इसके बाद धूप, दीप, तुलसी, अक्षत, कलश, नारियल और मेवे से भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। भगवान विष्णु की आरती करें और भोग लगाएं।
भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बिना तुलसी के भगवान विष्णु भोग स्वीकार नहीं करते। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का ही भोग लगाया जा सकता है। ekadashi व्रत में निर्जल व्रत रखने का विधान है, लेकिन जो लोग निर्जल व्रत नहीं रख सकते वह फलाहार करके भी व्रत रख सकते हैं। ekadashi का व्रत करने वालों को रात में सोना नहीं चाहिए, बल्कि रात्रि जागरण कर भजन कीर्तन में समय लगाना चाहिए। सुबह के समय तुलसी को जल अर्पित करें। इसके बाद शाम के समय तुलसी के पास गाय के घी का एक दीपक जलाएं। ekadashi का पारायण करने से पहले किसी ब्राह्मण को भोजन करवाकर दक्षिणा देनी चाहिए। पद्म पुराण में बताया गया है कि इस ekadashi व्रत की कथा पढ़ने और सुनने मात्र से हजारों गायों के दान का पुण्य प्राप्त होता है, जबकि व्रत करके कथा सुनने से उत्तम लोक की प्राप्ति होती है। mohini ekadashi ka mahatva. हिंदू धर्म के अनुसार ekadashi का व्रत अति पवित्र व पुण्य फलदायक होता है, जिस कारण इसे पूरे नियमों से किया जाता है। यह व्रत भगवान विष्णु को समर्पित है। बात करें मोहिनी एकादशी व्रत की, तो जो व्यक्ति यह व्रत करता है उसके सभी दुखों का निवारण हो जाता है और मृत्यु के पश्चात उसे उसके पापों से मुक्ति मिलकर मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस बार तो मोहिनी एकादशी का व्रत गुरुवार के दिन पड़ रहा है, जिस कारण इसका और भी ज्यादा महत्व है, क्योंकि गुरुवार तो भगवान विष्णु जी का वार होता है। विष्णु पुराण के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु जी ने अपना मोहिनी रूप धारण किया था, जिस कारण इसे मोहिनी एकादशी व्रत के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार मोहिनी एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति को मोह के बंधन से दूर होने और मोक्ष पाने में मदद मिलती है। इस व्रत के प्रभाव से व्यक्ति सभी पापों से मुक्त हो जाता है। मान्यता है कि इस दिन व्रत कथा का पाठ या श्रवण करने से एक हजार गायों के दान के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है। जय हो भगवान विष्णु की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।